मान दोस्तों जब भी पंजाब का ख्याल मन में आता है तो लहराती फसले नाचते जूमते लोग शूर्बीरों योदाओं की गुर्बानी की कथाएं और गुर्बानी सर्वत का भला मांगने वाली गुरूओं की गुर्बानी मन में आती है और पंजाब ने हमेशा देश को लीड किया है पंजाब ने किसी भी संकट के मौके देश को नेतरत दिया है चाहे वो आजादी का अंदोलन हो चाहे आजादी के बाद हरे इनकलाब के रूप में ग्रीन रेवलूशन के रूप में अन्यक के मामले में अनाज के मामले में देश को आतन निर्बर करने का एक टासक हो तो पंजाब ने हमेशा लीड किया है और पंजाब के लोग हसने खेलने के लिए खुले दिल के लिए और दूसरों की मदद करने के लिए जाने जाते हैं लेकिन अगर पंजाब के लोगों के आपसी भाई चारे पंजाब के लोगों की अमन शान्ती और पंजाब के लोगों की आपस में प्यार पर कोई बुरी नज़र डाले तो पंजाबी किसी भी हालत में ये बरदाश्ट नहीं कर दे इतिहास गवा है जिसने भी पंजाब के शोशल भाईचारक सांज को जिसने भी पंजाब की अमन शा आज मैं आपके सामने बैठा हूँ, पिछले दिनों कुछ तत्व ऐसे थे, जो विदेशी ताक्तों के हाथ चड़कर पंजाम में महौल खराब करने की बातें कर रहे थे, नफर्त वरी, स्पीच दे रहे थे, कुछ ऐसे कनून के खिलाब बोल रहे थे, तो उन पर कारवाई की गई है, और उस कारवाई के दुरान वो सब लोग पकड़े गए हैं, और उनको सक्स सक्स सजादी जाएगी, क्योंकि आम आदमी पार्टी एक कट्टर देशवक्त और इमांधार पार्टी है, पंजाब का अमन चैन और देश की तरक्की हमारी और कोई भी ऐसी ताकत जो देश के खिलाफ पंजाब में पन प्रयू उसको हम बक्षेंगे नहीं, क्योंकि लोगों ने बारी बहुमत देकर हमां बहुत बड़ी जम्मेदारी दी है, दूसरों के बेटों को ये कहना के आईए, हम ये करेंगे, हम ये गैर करोनी काम करेंगे आप हमारा साथी जी बहुत आसान है, मुझे बहुत लोगों के फोन आए, बहुत पेरेंट्स के फोन आए, माता पिता के फोन आए, के जी आपने बहुत अच्छा किया, पंजाम में अमन और शांती रहनी चाहिए, इस मामले में हम आपका साथ देंगे, क्योंकि हमें डर थ और रोजगार दलवाने की बाते कर रहे हैं, तो हमारे लिए प्रात्मिक्ता किताबे हैं, हमारे लिए प्रात्मिक्ता लैप्टॉप और कंप्यूटर हैं, हमारे लिए प्रात्मिक्ता कोई गैर समाजिक हथ्यार नहीं है, तो मैं तीन क्रोड पंजाबियों का धन्यवाद क चलने की भी घटना की रिपोर्ट नहीं आई इससे मेरा भी होसला बढ़ा है कि लोग जो हैं वो शांती चाहते हैं लोग तरक्की चाहते हैं और हमारी सरकार जो हैं नफरत की राजनिती नहीं करते हैं हम तो तरक्की की राजनिती करते हैं हम सुकूनों की बात करते हैं अस्प क्रोद देश वासियों को कि अर्विंत केजरिवाल जी की गवाई में हमारी पार्टी हंडर परसेंट सैकुलर पार्टी है हम लोग किसी धरम के नाम पर जाती के नाम पर जाहरे नफरत के नाम पर कभी भी राजनीती नहीं करते और पंजाब की शांती और पंजाब के अमन के लिए हम सक्त सक्त कारवई करेंगे जो लोग बुरी कमपनी में, बुरी संगत में फसके पंजाब का कुछ बुरा सोचने का सपना भी ले रहे होंगे, वो भी गलत है मैं उनको कहना चाहता हूँ कि सपना भी लेना पंजाब में पंजाब की शान्ती को तोड़ने का यह आपकी गलत फह्मी होगी तो मैं एक वार फिर पूरी दुनिया में रहते पंजाबियों को भी आशवाशन दिलवाता हूँ कि मेरा खून का कत्रा कत्रा मेरे दिल की एक एक धड़कन मेरे एक सांस पंजाब के लिए धड़कता है हाजिर है पंजाब के लिए मेरे खून का कत्रा और पंजाब जो है वो नंबर वन सूबा था और नंबर वन सूबा बनाएंगे और पंजाब से लीड देश लेता था और लेता रहेगा आज भी हमारे हजारों जवान जो हैं वो देश की इजादी को कैम रखने के लिए सरहदों पर अपना सीना तान के खड़े हैं इस बात का हमें कर गए तो पंजाब की शांती को पंजाब के पीस को पंजाब की हर्मनी को अगर कोई टच भी करेगा अगर कोई बगारने की सोचेगा भी तो सक्त सक्त कारवाई होगी यह हमारा वादा है और इसी लिए आपने हमें जुम्यदारी दिया है उस जुम्यदारी के अधार पर ही मैं कह रहा हूँ कि पंजाब के लोग बिलकुल निश्चनत रहें पंजाब सेफ हाथों में है आमादी पार्टी की सरकार जो है वो आपकी सुरक्षा का दायत पर उठाएगी और आपके बच्चों को पढ़ाएगी बुजर्गों को अच्छा इलाज देंगे और तरक्की के नए-नए जो है मौके पंजाब में पैदा होंगे अच्छा इलाज देंगे